नमस्कार दोस्तों, दोबारा से एक बार फिर मैं आपका दोस्त योगेंद्र आपके साथ में। फ्रेंड्स, जो रिस्पॉन्सेस थे, जैसे मैंने बताया था कि एक दूसरा जो सबसे ज़्यादा रिस्पॉन्स आप लोगों का मिला, सबसे ज़्यादा जो पूछा गया था वो ये है कि जो Canterbury Tales का क्वेश्चन था number of pilgrims and number of tales से संबंधित, क्या वो गलत है? ठीक है, तो इस वीडियो में हम इसकी चर्चा करें क्या वो गलत है या सही है, या अगर सही है तो उसका आंसर क्या होगा, गलत है तो उसका क्या होगा। सो बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन क्या था? जो क्वेश्चन था लगभग जो मुझे याद है वो ये था कि how many pilgrims and tales were there in Canterbury Tales. Means कि क्वेश्चन में जो पूछ रहा है how many pilgrims, कितने पिलग्रिम्स थे, एंड टेल्स, टेल्स कितनी थी किसमें, in Canterbury Tales. Okay, option में आपको देता है 1 24 pilgrims 22 tales, second 23 pilgrims 24 tales, third 22 pilgrims 24 tales and 4 24 pilgrims 23 tales. अब एक्चुअली यहां पर कंफ्यूजन क्यों हो रही है और क्या कंफ्यूजन हो रही है, आप सभी जानते हैं कि जो कैंटरबरी बिगिन होता है, बिगिनिंग में चासर बताता है कि वो कहाँ था, टबार्ड इन में था, और वहां पर 29 पिलग्रिम्स का एक ग्रुप आया जो कहाँ जा रहा, कैंटरबरी जा रहा था। ठीक है, तो अब हम सभी को पता है कि प्योर पिलग्रिम्स 29 थे। उनको किसने किसने ज्वाइन किया? उनको चासर ने ज्वाइन किया और उनको हैरी बेली ने ज्वाइन किया। ठीक है, और टोटल हो गए 31। इनका पूरा ग्रुप कैंटरबरी के लिए चला। ओके, तो अब यहां पर जो हमारी नंबरिंग है टोटल नंबर ऑफ पिलग्रिम्स की, वो 29, 30, 31 हो रही है। ठीक है, तो 29, 30, 31 के आसपास का कोई पिलग्रिम्स का फिगर यहां पर नहीं दिया है। ये कंफ्यूजिंग है क्योंकि वहां how many pilgrims पूछ रहा है और कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है 24, 23, 22 दे करके। ठीक है, यहाँ पिलग्रिम्स के नंबर ऑफ पिलग्रिम्स की जो भी कंडीशन है वो सिंपल है। अच्छा, टेल्स में कोई कंफ्यूजन नहीं है, टेल्स 24 हैं जिनमें से 2 इनकम्प्लीट हैं, 22 कंप्लीट टेल्स हैं। अच्छा, ये तो हुआ कंफ्यूजन क्या है, कंफ्यूजन कहाँ है, पिलग्रिम्स के नंबर ऑफ पिलग्रिम्स में। अब जो दूसरा विचार इस पर आ रहा है कि जब टेल की बात कर रहा है तो उन पिलग्रिम्स को पूछ रहा है जो स्टोरी टेलर है।
तो यहां पर कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है कि किसे पूछ रहा है, ठीक है। तो यहां पिलग्रिम्स के बजाय इनको वर्ड यूज करना था स्टोरी टेलर पिलग्रिम्स या स्टोरी टेलर्स, ठीक है। तो अगर यहां पर स्टोरी टेलर्स यूज करता, टेलर्स यूज करता या स्टोरी टेलर पिलग्रिम्स करता, या फिर ये पूछता कि how many pilgrims told the story and total number of stories, तब ये क्वेश्चन बिना कंफ्यूजन के सही होता। लेकिन अभी ये कंफ्यूजिंग है। कंफ्यूजिंग इसलिए है कि टोटल नंबर ऑफ पिलग्रिम्स हमारे पास 31 है और यहाँ पर उसका कोई फिगर नहीं दे रहा है। अच्छा, दूसरी चीज, इस पर भी मैंने सर से चर्चा की जो हमारे सुपरवाइजर हैं, तो उन्होंने इस पर एक बात कही कि जैसे टोटल 23 पिलग्रिम्स ऐसे हैं जिन्होंने स्टोरी कही, ठीक है। तो 23 में 22 ऐसे हैं जो एक स्टोरी कहते हैं और चासर यानी कि नरेटर जो है वो दो स्टोरी कहता है, ठीक है, tale of Sir Thopas and tale of Melibee. तो उनका कहना यह है कि हो सकता है क्वेश्चन पूछने वाला आपसे ये चेक करना चाहता है कि आप ये बात जानते हैं कि नहीं, ये जानते हैं कि नहीं कितने पिलग्रिम्स ने टेल कही, ठीक है। तो प्रश्न फिर से वही खड़ा हो जाता है कि टोटल पिलग्रिम्स वहां फिर पूछना नहीं चाहिए, वहां पर स्टोरी टेलर्स पूछना चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से देखो, अभी फिलहाल में जो इसका आंसर है वो दूसरा ऑप्शन होगा 23 पिलग्रिम्स 24 टेल्स, ठीक है। टोटल जो 22 पिलग्रिम्स थे उन्होंने 1 1 टेल कही, चासर यानी नरेटर ने दो टेल कही, इस तरह से 23 पिलग्रिम्स 24 टेल्स कहते हैं। लेकिन इस क्वेश्चन को भी चैलेंज किया जा सकता है और गलत मान करके, कंफ्यूजिंग मान करके जनरल मार्किंग हो सकती है। सो अगर आंसर की मिलाने पर लगता है कि एक क्वेश्चन बढ़ने से आप क्राइटेरिया में आ सकते हैं तो इसको चैलेंज आप कर सकते हैं। अदरवाइज जितना क्वेश्चन है इसके लेवल पर 23 पिलग्रिम्स 24 टेल्स सही है, ठीक है, लेकिन क्वेश्चन कंफ्यूजिंग है, ठीक है। I hope कि इतनी बात क्लियर होगी। कुछ और क्वेश्चंस हमसे पूछे गए, जैसे Number series का एक क्वेश्चन था, friends I am saying honestly वो मुझे भी थोड़ा कम समझ आया, ठीक है। दूसरा पामेला जोसेफ एंड्रूज था तो उसका आंसर जोसेफ एंड्रूज होगा। Kitchen sink Drama का क्वेश्चन था तो उसमें एक ऑप्शन तो मुझे याद है जॉन ऑसबर्न होंगे, दूसरा ऑप्शन मुझे याद नहीं है, अगर आपको ऑप्शन याद आता है तो वो बताइए, हम आंसर बताएंगे, ठीक है।
चौथा जो नेक्स्ट क्वेश्चन से पूछा है, कल्चर स्टडीज के की फिगर्स में जिसने कमेंट किया था उसने पूछा था कि कौन थे, और उसने तीनों नाम लिखा है, तीनों होंगे, ठीक है, रिचर्ड होगार्ट, Raymond Williams और Stuart Hall. इनको कल्चर स्टडीज की बिगनिंग का की फिगर माना जाता है। वो इसलिए माना जाता है कि रिचर्ड होगार्ट ने CCCS को एस्टेब्लिश किया, कल्चर स्टडीज को एज डिसिप्लिन स्टडी स्टार्ट की, एंड Raymond Williams ने उसके बाद उनको ज्वाइन किया, और रिचर्ड होगार्ट के बाद दूसरे जो उसके हेड हुए वो Stuart Hall हुए। तो इन तीनों को की फिगर माना जाता है। चार थे, चार में से इन तीन को आपको सेलेक्ट करना था, ठीक है। और नेक्स्ट पीयूष ने क्वेश्चन पूछा था कि Langue and Parole, तो Langue and Parole बहुत इजी था, रिपीटेड क्वेश्चन है, उसमें वो language system and individual use, ठीक है, ये था। तो ये कुछ क्वेश्चंस जो आप लोगों ने पूछे, जो आप लोगों को याद थे, यथासंभव मैंने आपको उसका आंसर दे दिया। अगर आपको और भी क्वेश्चंस याद आते हैं उसको भी पूछिए, नहीं तो क्वेश्चन पेपर आने का इंतजार करिए, तब हम उसको सॉल्व करके आपके सामने जरूर रखेंगे। देखते रहिए, जुड़े रहिए, और मैं अपनी कोशिश भर आपकी सहायता, आपकी हेल्प करता रहूँगा। हम बात करते रहेंगे। All the best.